हालो फ्रेंड्स मैं पूजा और एक बर फिर से आपका स्वा करते आपके अपने फेवेट सेग्मेंट आधी दुनिया के शॉपिंग सेग्मेंट में जैसा कि दोस्तों हम आर्सा में आपको लेकर आते हैं आपकी अपनी फेवेट शॉपिंग जीहां बज़र शॉपिंग करवाने आज भी मैं आई हूँ एक ऐसी जगा जहां आपको जूट से बनी हुई चीज़े धेर सारे चीज़े मिलेंगी फिर शाहे वो मनी पर्स में है फिर शाहे वो जूट का हैट हो या फिर हो जूट के बैग्स आज हम देखेंगे मार्केट में जूट से बनी हुई चीज़े कौन कौन सी जूट से बनी हुई चीज़े आपको कम दामों मिलेंगे आईए नज़र टालते हैं उन सारे समानों पर सबसे पहले बात करेंगे जूट से बने हुए हैट की एक हैट तो मैंने भी पहन रखा है देखिए मेरे पास जो जूट का हैट रखा हुआ है काफी खुपसूरत है और अगर कलर कॉम्बिनेशन पर ध्यान दे तो ब्लू जिहाँ पिंक कलर से इसके सराउंड किया गया है चारो और प्योर पूरा जूट का वर्क है इसमें काफी खुपसूरत है और गर्मी में ये आपको धूपसे भी कवर करेगा धेर सारे कलेक्शन के अलग-अलग डिजाइन के जूट आपको देखने यहां मिल सकते हैं कपड़े के हैट या फिर प्लास्टिक के हैट तो आपने काफी यूज किये होंगे काफी पहने होंगे परन्तु ये जूट का हैट मार्केट में कम और आपको रीजनेवल दामों में मिलेगा अगर अप डिजाइन के बगएर भी कोई हैट लेना चाहते हैं तो देख सकते हैं ये बिल्कुल डिजाइन के बगएर है डिफ्रेंट parks, डिफ्रेंट colour, डिफरेंट combination में देख सकते हैं ते जूट्स के hats हैं अब आये देखते हैं ये की properly przy्याने के बाद कितना खुब Girl लगता है तो देखा दोस्तो ये हैट लड़कियों पर हो या फिर लड़कों पर काफी खुपसुरत लगेगा और उन्हें अलग लगाएगा क्योंकि मार्केट में धेर सरा के हैट्स अविलेबल है मंगर जूट का हैट्स काफी डिमांडेड है देख सकते हैं आप ये डिजनेबल दामूवे मार्केट में इन दिनों बिक रहा है अब बात करेंगे कुछ जानिंग टेबल मैट की जी हाँ काफी खुपसुरत है ये जूट के मैट्स देख सकते हैं आप इने जानिंग टेबल में खाना खाते समय प्लेट के नीचे बिछा सकते हैं धेर सारे डिजाइन्स धेर सारे कलेक्शन्स में ये मैट्स आपको मार्केट में जिहां 30-30 रुपए में एविलेबल है अगर आप थोड़े dark colors के मैट लेना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं ये dark color का मैट घी है जाइन ग्रीन कलर का मैट है इसके corner में जूर के किनारे ग्रीन कलर के जूट से जूट को ग्रीन कलर किया गया है काफी खुबसुरत लग रहा है और मार्केट में धेर सारे प्लास्टिक मैट्स है और धेर सारे तरह तरह के डिजाइन्स मैट्स है मगर ये जूट के मैट्स आपको कम दाम और काफी खुबसुरत आपके डानिंग टेबल को दिखाएंगे देख सकते हैं धेर सारे कलेक्शन्स में ये सारे जूट के मैट्स इन दुनों मार्केट में बिक रहे हैं और इन मैट्स की खास बात ये है कि ये काफी डिमेंडेड है इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि दैनिंग टेवल मैट्स के बाद आए नजर दालते हैं कुछ और क्लासी डाइनिग टेवल मैट्स या फिर कप मैट्स आप बोल सकती हैं जिने आप कप्स वगएरा ग्लास के वगएरा के नीचे रख सकती हैं देख सकते हैं धेज साले डिजाइन से इसमें भी और बहुत ही कालेक्शन्स भी हैं और मैं आपको बता दूँ यह सभी जूट से बनाए गये हैं प्योर जूट में इसमें इसमाल किया गया है बनाने के लिए और काफी डिजाइन इस इनके डिजाइन देखिए काफी डिफरेंट है और यह डिफरेंट कलर्स में देखिए डिफरेंट कलर में भी एविलेबल है काफी खूबसुर्यत है और काफी ट्रेंडी भी है जूट के मुबाइल बैक्स पर भी आप ध्यान दे सकते हैं देखिए जूट का मुबाइल बैक्स है यह धे सारे कलर्स धे सारे डेज डिजाइन्स और काफी कैरी है और लॉंग लास्टिंग भी है दे नीद। कि तो हेंगि स्टोन से बने हुए वॉर्ल हैंगन तो आपने देखे ही होंगे अपने जूट से बना हुए वॉल हैंग देखा थो नहींना तो देखिए कितना खुब्सूरत वॉर्ल हैंगग है और ड्रहंग नैंट पतली लग हैं और कीरेंग इसे अभ्या कि शारे जोत से बने ऊगे हैं तो आपके घर को आपके डोर कोई दिखाने के लिए इसका शेमाल किया गया है अभी आप के बड़े रबे डिजाइन के आउल के वोल हैंगिंग देख सकते हैं कितना खुबसूरत है यह वोल हैंगिंग आउल का डिजाइन और शेप इसे दिया गया है और अगर आप इसके बारीकी से इसके डिजाइन पर ध्यान दे तो काफी बारीकी डिजाइन है और काफी खुबसूरत लग रहा है इस हैंगिंग में भी धेर सारे डिजाइन, धेर सारे कलर्स, मार्कर्स में एविलेबल है और ये सब आपको 180 से 190 तक के रेंज में मिलेंगे अभी आपने देखे आउल के वॉल हैंगिंग, अब अब देखेंगे चिडियो के वॉल हैंगिंग जो चार शीड में इसे वॉल हैंगिंग तयार किया गया ये दो चिडियो का है जोड़ा जीहां दो चिडियो का जोड़ा वॉल हैंगिंग के रूप में तयार किया गया है और इसकी डिजाइन्स पर ध्यान दे, इसकी colors combination पर ध्यान दे काफी जीता जाकता ये wall hanging लग रहा है आप अपने घर को खुफसुरत बनाने के लिए क्या कुछ नहीं करती है घर को और भी खुफसुरत बनाने के लिए आज मैं आपको दिखाऊंगी कि आप अपने घर में flower wash लगाएं मगर आपको तो ये पता ही होगा flower wash market में धेर तरह के designs की मिलते हैं और धेर तरह के material की भी कुछ मिलते हैं चीनी मिची के तो कुछ मिलते हैं कार्श के मगर आज मैं आपको कुछ ऐसे flower wash दिखाऊंगी जो हैं जूट से बने हुए काफी खुफियत और काफी authentic जो आपके घर को काफी खुफियत बनाएंगी आईए अनर्जी दालते हैं कुछ ऐसे ही flower wash की ओर जो काफी authentic है और pure जूट से तयार किये गए हैं आप देख सकते हैं मेरे सामने धे सारे अलग-अलग डिजाइन्स के अलग-अलग पैटन्स के flower wash मौझूद है ज्यादा तर प्रयाइ घरों में काच के या चीनी मिच्चे के flower wash मौझूद होते हैं मगर जूट के flower wash काफी कम पाय जाते हैं और ये सब आप अगर इने चाहे तो आपने कॉर्णर्स में भी इसका इस्तमाल कर सकते हैं या फिर जानिंग जेवल में कुछ फूलों के साथ इने लगा दे तो देखा आपने धे सारे जूट के समान आज मैं आपको लेकर आई थी एक ऐसे मार्केट जहां आपको मिलेंगे जूट के बने हुई धेर सारी चीज़े फिर चाहे वो लेडिस बैक्स में हो, कीरिंग्स में हो, वोल हैंगिंग्स में हो या फिर बैंबू से बने हुए लामशेट या फिर flower wash अगर आप अपने घर को खोफियत बनाना शाहती हैं और जूट से बने हुई चीज़े रखना शाहती हैं तो बस मानी पास उठाईए और कम दमों में धेर सारी जूट के समान ले जाईए मुझे दीज़े इजादफ मैं मिलूँगी अगले हफ़ते कुछ और शॉपिंग सेग्मेंट के साथ सब तक के लिए देखते रहें आरे दुनिया